Orissa government Odisha ration card 2022 apply करने के लिए ये फॉर्म निकाला है। ये देखिए, आप इसको APPLY ONLINE भी कर सकते हैं। इसमें क्या-क्या मांगा है, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या मांगा है और ऑनलाइन स्टेटस इसका चेक कर सकते हैं। उड़ीसा गवर्नमेंट इसलिए ये फॉर्म निकाला है ताकि जितने भी गरीब लोग हैं, सिटीजन हैं उड़ीसा का, will be able to get ration at cheaper price. देखिए, कम पैसा में आप राशन ले सकते हैं उड़ीसा का जितना गरीब लोग हैं, सिटीजन्स ऑफ उड़ीसा। तो चलिए इसको देखते हैं ऑनलाइन अप्लाई कैसे करते हैं। तो आप कोई भी सर्च बार में चले जाइए, वहाँ पे आप सर्च कर दीजिए food Orissa. Food Orissa search करने के बाद जो आपका पहला लिंक आता है फूड उड़ीसा का, देखिए ये वाला जो फूड उड़ीसा लिंक है, इसमें आप क्लिक कर दीजिए। इसमें क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज ऐसा खुल जाएगा। देखिए ये आपका होम पेज खुल गया और यहाँ होम पेज खुलने के बाद आपको यहाँ जो है इसमें जाना है एस एफ एस एस वाला में। तो इसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं, apply new card, addition of member, आप इसमें मेंबर को जोड़ सकते हैं और जिसको आप जोड़े हैं उसको आप हटा सकते हैं, डिलीट मार सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं राशन कार्ड को, और कोई भी मेंबर को आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं या अपने फैमिली को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपको चल जाना है अप्लाई न्यू कार्ड में। अप्लाई न्यू कार्ड में चले जाना है। यहाँ क्लिक, आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका नेक्स्ट पेज ऐसा खुल जाएगा। तो ऐसा खुलेगा तो देखिए इसमें आप यहाँ पे अपना लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ इंग्लिश है तो आप यहाँ अपना लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ क्या-क्या पूछा है, डिस्ट्रिक्ट, आप यहाँ डिस्ट्रिक्ट भर दीजिए। उसके बाद आपका वार्ड नंबर जीपी, तो वार्ड नंबर अपना भर दीजिए। प्लॉट नंबर या क्वार्टर नंबर जो भी है आपका, जहाँ रहते हैं प्लॉट नंबर है या क्वार्टर नंबर है वो भर दीजिए। ब्लॉक you, block या U L B city, village में या विलेज या एरिया वो भर दीजिए और अपना एरिया का या विलेज का पिन कोड भर दीजिए। इसको भर लेने के बाद नीचे आइएगा तो नीचे देखिए आपसे क्या-क्या पूछा गया है। बेनिफिशरी डिटेल, तो आपके घर में जो भी बड़े भाई या जो भी बड़ी बहन है उसका आप यहाँ पे भर दीजिए, यहाँ नाम भर दीजिए, यहाँ पे जेंडर भर दीजिए, डेट ऑफ बर्थ भर दीजिए, उस रिलेशन भर दीजिए, मैरिड है या सिंगल है। यहाँ पे एपिक नंबर भर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर भर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आधार इनरोलमेंट नंबर। उसके बाद यहाँ देखिए क्या पूछा है, यहाँ फादर्स नेम, यहाँ फादर्स नेम भर दीजिए और यहाँ स्पाउस नेम, स्पाउस नेम भर दीजिए। उसी तरह पहला में मान लीजिए जैसे कि आप अपने बड़े भाई का बड़े भाई का नाम लिखें, यहाँ बड़े भाई का नाम लिख दिए, तो उसके बाद जो छोटा है उसका नाम लिख दीजिए इसमें सेकंड नंबर में, उसके बाद जिस जो छोटा है उसका नाम लिख दीजिए। उसी तरह करके ये वाला फॉर्म भर दीजिए। ये जैसे ही फिल कर लेते हैं पूरा, उसके बाद देखिए आपका है अदर्स इन्फॉर्मेशन आता है। तो इसमें आपका क्या क्या मांगा है, राइस एफ पी एस, आपका जो वहाँ का डीलर है, आपका एरिया का वहाँ का जो भी डीलर है उसका यहाँ पे नाम भर दीजिए। अगर आपको यहाँ नाम नहीं पता चल रहा है कि क्या है या आपको मालूम नहीं है, तो आप देखिए होम पेज में चले जाइए, ये होम पेज खुल जाएगा। और होम पेज में आपका यहाँ पे ये देखिए यहाँ है एफ पी एस रिपोर्ट। आप यहाँ पे होम पेज में जाने के बाद एफ पी एस रिपोर्ट में यहाँ क्लिक कर दीजिए। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से एफ पी एस रिपोर्ट का मिल सकता है कि आपके वहाँ का डीलर कौन है, वहाँ का अपना एरिया भर दीजिए सेलेक्ट करके, तो उसका डीलर का नाम आ जाएगा। तो जो भी डीलर का नाम रहेगा आप वहाँ से निकाल के यहाँ आप डीलर का नाम भर सकते हैं। उसके बाद ऑटो इंक्लूजन क्राइटेरिया इसमें भर दीजिए, बैंक का नाम भर दीजिए जहाँ आपका अकाउंट खोला गया है, अपना अकाउंट नंबर इसमें भर दीजिए, यहाँ मोबाइल नंबर भर दीजिए, bank I F S C code भर दीजिए और अकाउंट होल्डर नेम जिसके नाम पे अकाउंट है उसका नाम यहाँ पे भर दीजिए। ये भर लेने के बाद आपका सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद देखिए, सबमिट करने के बाद आपका ऐसा पेज खुलेगा जिसमें आपका पूछा है एक्नॉलेजमेंट नंबर या मोबाइल नंबर। आप अपना यहाँ मोबाइल नंबर भी भर सकते हैं या एक्नॉलेजमेंट नंबर भी भर सकते हैं। तो मोबाइल नंबर भर लेने के बाद आप यहाँ से डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट कर लीजिए। एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट डाउनलोड कर लीजिए, उसको प्रिंट आउट निकाल के रख सकते हैं। आपका डाउनलोड राशन कार्ड तभी होगा जब आप एक्नॉलेजमेंट जितना भी आप फॉर्म जो है फॉर्म ये पूरा भर दिए, कंप्लीट कर दिए, तो ये फॉर्म पहले गवर्नमेंट वेरीफाई करेगा। वेरीफाई करने के बाद जब आपका अप्रूवल होगा, जब आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, तब आप राशन कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से आप ऑनलाइन भर सकते हैं।